Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मात्र एक कप कच्चे चावल का इतना टेस्टी और हेल्दी नाश्ता कि आप एक बार इसे बनाएंगे तो बार बार बनाना चाहेंगे। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी होता है। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर ले। साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दे ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सके। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक कप जितना कच्चा चावल और इन चावलों को हम भिगो देंगे। तो यहाँ पर इन चावलों को हम एक बोल में ट्रांसफ़र करते हैं और इसे हम एक से दो पानी अच्छे से वॉश कर लेते हैं। तो आपके घर में जो भी चावल इस्तेमाल होते हैं आप उसी का इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप इसके लिए किसी तरह के क्वालिटी वाले चावल का इस्तेमाल करें। तो देखिए, इस तरह से हमने चावलों को अच्छे से धोना है। तो एक से दो पानी हम इसे अच्छे से धो लेंगे ताकि इसके अंदर जो भी गंदगी और माड़ वगैरह है वो निकल आए। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए आपको किसी भी स्पेशल क्वालिटी के चावलों का इस्तेमाल नहीं करना है। तो देखिए, यहाँ पर हमने चावलों को एक से दो पानी अच्छे से वॉश कर लेना है ताकि इसके अंदर जो भी गंदगी या फिर स्टार्च वगैरह हो वो निकल जाए। तो चलिए फ्रेंड, इसे हम फटाफट से वॉश कर लाते हैं। तो देखिए फ्रेंड, चावलों को हमने अच्छे से धो लिया है एक से दो पानी और ये काफ़ी अच्छे से साफ हो चुके हैं। तो अब हम इसमें दो कप जितना पानी डालकर इसे ओवरनाइट के लिए सोक करने के लिए रख सकते हैं। अगर आपके पास टाइम कम हो तो आप इसे एक से दो घंटे के लिए धूप में भी रख कर सोक कर सकते हैं, तब भी हमारा जो चावल है वो अच्छे से फूल जाएगा। तो इस चावलों को हम फूलने के लिए छोड़ देते हैं, तब तक कि अपनी हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड, चावल हमारे काफ़ी अच्छे से फूल गए हैं और इस तरह से जब आपके चावल अच्छे से फूल जाएंगे तब हम इसे पीस लेंगे। तो पीसने के लिए हम लेंगे एक मिक्सिंग जार और उसमें हम ऐड करेंगे अपने सारे चावलों को। तो चावल चावल आपको ऐड करने हैं, इसके अंदर आपको पानी वगैरह बिल्कुल भी नहीं ऐड करना है। तो चावलों को ऐड करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा कप जितनी दही। तो दही आपको बिल्कुल फ्रेश इस्तेमाल करनी है, बहुत ज़्यादा दिन की रखी हुई दही का इस्तेमाल मत कीजिएगा वरना आपका जो नाश्ता है वो बहुत ज़्यादा खट्टा हो जाएगा। तो बस एक चौथाई कप जितना हम इसमें पानी ऐड कर देंगे और इसके बाद हम इसमें डालेंगे तीन से चार हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग डालिएगा। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक गांठ अदरक का टुकड़ा और इन सभी चीज़ों को डालकर अब इसे हम कवर करके पीस लेंगे। तो चलिए फ्रेंड, इसे अब हम फटाफट से पीस लेते हैं। तो देखिए, बैटर हमारा रेडी हो चुका है। तो हमने इसे बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं पीसा है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं किया है। तो इस तरह से अब हम एक बोल में सारे बैटर को ट्रांसफ़र कर देंगे और आप इसकी कंसिस्टेंसी भी देख सकते हैं। तो बैटर को एक बोल में ट्रांसफ़र करेंगे, उसके बाद हम इसे रेस्ट पर छोड़ देंगे, तब तक कि अपनी हम चटनी की तैयारी कर लेंगे। तो फ्रेंड, आज हम जो चटनी बनाएंगे वो बहुत ही डिफरेंट स्टाइल की होगी और ये फटाफट से बन जाएगी। इसे आपको बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं होगी। तो एक पैन में हम डालेंगे थोड़ा सा तेल और जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा हल्का से हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा उड़द दाल। इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे राई एक चौथाई चम्मच जितना और एक चौथाई चम्मच से थोड़ा सा कम हम इसमें डालेंगे खाने वाला खड़ा जीरा। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कड़ी पत्ते और दो गांठ हम इसमें अदरक का टुकड़ा डालेंगे। साथ ही हम इसमें डालेंगे चार से पाँच हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग डालिएगा। तो अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से चटकने देंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो प्याज को आप स्किप कर सकते हैं।
तो प्याज को हम इस तरह से फ्लिप कर देंगे ताकि ये तेल में अच्छे से कुक हो। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे तीन टमाटर। इस तरह से आधे आधे टुकड़ों में हम इसे कट करके इसमें ऐड कर देंगे। तो टमाटर को हम कट वाली साइड पर इस तरह से अच्छे से रखेंगे। उसके बाद हम इसके ऊपर थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे ताकि हमारी सारी चीज़ें अच्छे से गल जाएँ और ये बहुत ही जल्दी कुक हो जाए। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना चिली फ्लेक्स। ये टोटल ऑप्शनल है, अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, वरना आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो अब इसे हम लिड लगाकर ढक देंगे और तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए हम इसे अच्छे से कुक करेंगे मीडियम फ्लेम पर। तो चलिए फ्रेंड, इसे हम कुक होने देते हैं। चटनी कुक ही हो रही है तो अब हम दूसरी साइड अपना स्टीमर तैयार कर लेंगे, क्योंकि हम इस नाश्ते को आज स्टीम करके बनाने वाले हैं। तो इसके लिए हमें स्टीमर को तैयार करना है पहले से ही। तो यहाँ पर हमने पानी को गर्म होने के लिए रख दिया है। तो तकरीबन एक से दो मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि हमारे जो टमाटर है वो काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। इसके जो ऊपर की स्किन है वो भी अब देखिए इस तरह से हटने लगी है। तो ये साइन है कि हमारे जो टमाटर हैं वो काफ़ी अच्छे से कुक हो चुके हैं। तो अब इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। तो गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए एक से दो मिनट हो चुके हैं और हमारे जो टमाटर हैं वो काफ़ी अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। तो अब इनके ऊपर जो छिलका है वो हम निकाल लेंगे। तो इस तरह से हम अपने टमाटर के सारे छिलकों को निकाल लेंगे, क्योंकि इन टमाटरों के छिलकों की हमें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो अब हम एक मिक्सिंग जार ले लेंगे और अपनी सारी चटनी की जितनी भी चीज़ें हैं वो हम एक मिक्सिंग जार में डाल देंगे और इसे डालकर हम इसे अच्छे से पीसेंगे। इसके पहले हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी इमली, ताकि हमारी जो चटनी है वो थोड़ी सी खट्टी मीठी लगे। तो देखिए हमने सारी चीज़ों को इसमें ऐड कर दिया है। तो अब इसे हम फटाफट से पीस लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड, इसे हम पीस के ले आते हैं। तो देखिए चटनी हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। तो इसमें हमने पानी वगैरह बिल्कुल भी ऐड नहीं किया है। कुछ इसी तरह से आपको इस थिक चटनी को पीस कर रेडी कर लेना है। तो इसे अब हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा रिच और कितनी क्रीमी हमारी ये चटनी बनकर रेडी हो चुकी है। तो अब अपनी चटनी के लिए हम एक चटपटा सा तड़का बनाएंगे। तो चलिए फ्रेंड, फटाफट से इसका तड़का तैयार कर लेते हैं। तो तड़का तैयार करने के लिए हम एक पैन में डालेंगे थोड़ा सा तेल। तो तकरीबन तीन से चार चम्मच के करीब हम इसमें तेल डालेंगे। इसके बाद हम इसमें थोड़ी सी हरी मिर्च और थोड़े से करी पत्ते को इसमें ऐड करेंगे। तो दोनों चीज़ों को हमने बारीकली कट कर लिया है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा और थोड़ा सा भी हम इसमें डाल देंगे राई। तो यहाँ पर हमने महीन वाली राई का इस्तेमाल किया है। तो अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से चटकने देंगे। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा तड़का तैयार किया है ताकि हम इसे चटनी और अपनी बैटर में दोनों में ऐड कर सकें। तो यहाँ पर देखिए हमने तड़के को अच्छे से चटका लिया है। तो अब इसे हम फटाफट से चटनी में डाल देते हैं और इसके साथ ही हम बैटर में भी इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखिए दोनों ही चीज़ों में हमने तड़के को अच्छे से डाल दिया है और बैटर को हमने आधा कर लिया है, क्योंकि हम आधे बैटर से ही अपना नाश्ता बनाएंगे। आधे बैटर को हमने बचा के रखा है ताकि हम इसे बाद में इस्तेमाल कर सकें। तो देखिए बैटर हमारा रेडी हो चुका है। तो अब इसमें ऐड करेंगे हम थोड़ा सा नमक और नमक के साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा इनो।
लेकिन इनो डालने से पहले हम अपनी इडली वाली ट्रे को अच्छे से सेट कर लेंगे, तभी हम इसमें इनो डालेंगे ताकि हमारा जो बैटर है वो बिल्कुल भी बैठे नहीं। तो देखिए इस तरह से हमें अपनी इडली वाले स्टैंड को अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेना है ताकि इसमें हमारी इडली स्टीम होकर बिल्कुल भी चिपके नहीं। तो ऑयल से हमने अच्छे से इसे ग्रीस कर लिया है। तो अब फटाफट से अपने बैटर में हम इनो डालेंगे। तो इनो आपको तभी डालना है जब आप सारे प्रोसेस को कर चुके हों, क्योंकि इनो के एक्टिवेट होने का थोड़ा सा ही टाइम होता है। और जैसे ही हम अपने नाश्ते में इनो ऐड करते हैं उसके बाद हमें फटाफट से उसे स्टीम करना होता है, बिल्कुल भी बाहर नहीं छोड़ना होता है, वरना हमारा जो नाश्ता है वो अच्छा नहीं बनता है। तो बस आधा छोटा चम्मच जितना हम इसमें इनो डालेंगे और इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि हमारा जो इनो है वो अच्छे से एक्टिवेट हो जाए और इसे डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो अब फटाफट से हम अपने इडली स्टैंड में इसे अच्छे से सेट कर लेंगे। तो अब फटाफट से अपने तैयार किए हुए बैटर को हम इडली स्टैंड में अच्छे से फैला देंगे। तो देखिए इस तरह से आपको थोड़ा-थोड़ा बैटर करके अपने सारे खानों में ऐड करना है। बहुत ज़्यादा बैटर को आपको नहीं डालना है क्योंकि ये पकने के बाद थोड़ा सा फूलता है। तो इस तरह से आपको पेशेंसली हर खाने में इसे अच्छे से फिल कर देना है। एक बार जब ये अच्छे से फिल हो जाएगा हम इसे फटाफट से स्टीमर में डाल देंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा स्टीमर भी तैयार हो चुका है। तो बहुत ही हल्के हाथों से आपको इसे अच्छे से सेट कर लेना है और इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से स्टीम होने देंगे। 10 से 15 मिनट के बाद ही हम इसे चेक करेंगे। तो यहाँ पर आपको इडलियों को बीच में बिल्कुल भी खोलना नहीं है, वरना हमारी जो इडली है वो राइस नहीं होगी और ये बिल्कुल भी फूली फूली नहीं बनेगी। तो इसे अब हम स्टीम होने देते हैं। तो फ्रेंड 10 मिनट हो चुके हैं और अब अपनी इडली को हम चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से हमारी जो इडली है वो फूली फूली बन गई है। तो अब अपनी इडलियों को हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जैसे ही हमारी इडलियाँ ठंडी हो जाएंगी हम एक नाइफ़ की हेल्प से इसे हम निकाल लेंगे। तो जब हमारी इडली अच्छे से ठंडी हो जाती है तो ख़ुद ब खुद निकल जाती है और आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा स्पंजी और कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारी ये इडली बनकर तैयार होती है, वो भी एक कप कच्चे चावलों से। तो अपनी सारी इडलियों को हम फटाफट से निकाल लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने एक बैच को अच्छे से बना लिया है। तो इसी तरह से हम अपने दूसरे बैच को भी अच्छे से स्टीम करेंगे और जैसे ये ठंडा हो जाएगा इसे भी हम निकाल लेंगे। तो फ्रेंड अब अपनी इडली को हम फ्राई करेंगे। तो इसके लिए हम एक पैन में डालेंगे आधा छोटा चम्मच के करीब तेल और जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी महीन वाली राई और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से चटकने देंगे। साथ ही हम इसमें डालेंगे थोड़े से करी पत्ते। तो जैसे ही ये सारी चीज़ें अच्छे से चटकने लगेंगी हम इसमें ऐड करेंगे अपनी तैयार की हुई इडली और इसे डालकर हम इसे हल्का सा चला देंगे। तो इस तरह से इडली को आपको हल्का सा पैन में फ्लिप करना है ताकि ये बिल्कुल भी टूटे नहीं, क्योंकि हमारी जो इडली है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है। तो देखिए यहाँ पर हमने सारी इडलियों को अच्छे से फ्राई कर लिया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा सांभर मसाला। तो यहाँ पर हमने एवरेस्ट का सांभर मसाला इस्तेमाल किया है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा चटपटी और टेस्टी लगती है। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा लाइम जूस यानी कि लेमन जूस डाल देंगे ताकि ये थोड़ी सी चटपटी लगे ऊपर से भी।
तो इस तरह से मसाला डालकर इसे आप फटाफट से सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने जो चटनी तैयार की है उसे हम इसके साथ खाएंगे। तो आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा सॉफ्ट और कितनी ज़्यादा टेस्टी हमारी ये मसाला इडली तैयार हो चुकी है। साथ हमने जो चटनी तैयार की है वो खाने में बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लगती है इसके साथ। तो ज़रूर से बनाइएगा और हमें कमेंट में बताइएगा कि आपको हमारी ये चटपटी सी मसाला इडली कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में से शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye and take care. Thank you for watching.